हाँ जी दोस्तों, आज देखिए एक लेके आए हैं Fortuner Type 1, जिसको हम रिस्टोर कर रहे हैं। और देख सकते हैं इसमें रिस्टोरेशन का काम अंडर प्रोसेस है। स्पीकर्स हमने चेंज किया है, एल्पाइन सीरीज़ से स्पीकर डाले हैं, एल्पाइन के एस सीरीज़, और स्टीरियो blaupunkt का की लार्गो जा रहा है, देख सकते हैं आप। स्पीकर हो गया एल्पाइन के एस सीरीज़ और स्क्रीन हो गई blaupunkt का की लार्गो। उसके बाद काम बहुत होना है। बोनट डैम्पिंग देखिए हो रही है, चारों डोर डैम्पिंग होगी, एक फ्रंट ग्लास पे फिल्म लगेगी, साइड फिल्म हो गई। और इसका पूरा इंटीरियर का काम होने जा रहा है, रूफ चेंज होगा और साथ में इंटीरियर मैचिंग seat cover जाएगा, एम्बियंट लाइट लगेगी। तो देख सकते हैं अंदर वर्क, अ, प्रोसेस में है, कुछ कुछ काम हो चुका है। स्क्रीन देख सकते हैं आप लग चुकी है, एम्बियंट लाइट पे भी काम चल रहा है। और ये जो रिप्लेस हमने किया है इसकी स्क्रीन जो लगी थी और हमने रिप्लेस की है इससे की लार्गो से। तो बहुत ही ज़बरदस्त blaupunkt का ये की लार्गो 980 है, लैग की प्रॉब्लम एकदम नहीं रहती है इसमें। उसके बाद देख सकते हैं कैमरा भी इसमें ए एच डी डाला गया है। बाकी एक बार काम पूरा हो जाता है, आखिरी तक वीडियो ज़रूर देखिए, बहुत मज़ा आने वाला है। फाइनल लुक हम जल्दी रिवील करेंगे इस वीडियो में आगे। देख सकते हैं सारे पैड्स खुले हुए हैं। स्पीकर जैसे कि हमने बताया आपको एस सीरीज़, डैम्पिंग का वर्क भी स्टार्ट है, डबल लेयर डैम्पिंग हो रही है टॉर्क ब्रांड की, जिस पे हम लाइफ टाइम गारंटी देते हैं। तो ये डैम्पिंग का काम स्टार्ट है। और पीछे देख सकते हैं, ये देख सकते हैं चारों गेट में डैम्पिंग हुई है, डबल लेयर डैम्पिंग हुई है। डैम्पिंग के भी फ़ायदे बहुत हैं। आपका एसी बढ़िया काम करता है, बाहर की जो, अ, रोड्स की आवाज़ आती है वो नहीं आती है, रैटलिंग साउंड्स नहीं आती हैं। तो डैम्पिंग के भी फ़ायदे बहुत हैं। बाकी इंटीरियर में भी काम देख सकते हैं, seat cover पे काम भी चल रहा है। तो ये भी एक बार हो जाता है तो फाइनल लुक हम लेके आते हैं, बने रहिएगा पूरे वीडियो में। तो चलिए फटाफट आपको दिखाते हैं कि हमने क्या-क्या काम किया है, इसमें फाइनल लुक लेके आते हैं। तो देख सकते हैं एक seat cover हुआ है, एक्स्ट्रा फॉर्मिंग के साथ हमने डाला है इसमें, एक्स्ट्रा थाई सपोर्ट के साथ देख सकते हैं आप। और फिट एंड फिनिश देखिए कितनी ही प्रॉपर आई है, कहीं कोई रिंकल आपको नहीं मिलेगा। फुल बकेट में हमने डाला है इसमें इंटीरियर मैचिंग के साथ, बेज और ब्लैक। देख सकते हैं कितनी प्यारी फिटिंग आई है seat cover की।
एक्स्ट्रा फोमिंग के साथ। उसके बाद एक आर्मरेस्ट लगाया गया है, आर्मरेस्ट पे लेदर रैप आप कह सकते हैं। और एक नाइन डी मैटिंग डाली गई है, प्रॉपर एकदम कस्टमाइज मैचिंग की। इसकी भी फिटिंग देख सकते हैं आप कितनी ही प्यारी आ रही है। देख सकते हैं फिटिंग कितनी प्रॉपर आ रही है। ये डबल लेयर मैटिंग होती है तो बहुत ही आसान होता है इसे क्लीन करना। एम्बियंट लाइट डोर्स पे और डैशबोर्ड पे देख सकते हैं सेट ऑफ एटीन डाली गई है। ये पूरी तरीके से आपके मोबाइल से ऑपरेटेड रहती है, तो आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से। ब्राइटनेस कम ज़्यादा करना है, कलर चेंज करना है, तो ये आपकी उंगलियों पे रहता है और आप मोबाइल से इसे जैसा चाहे वैसा यूज़ कर सकते हैं। पीछे गेट पे भी एम्बियंट का लुक देख सकते हैं। पीछे की एक बार मैटिंग का नज़ारा देखिए कितनी प्रॉपर फिटिंग आई है, पूरी एच टू एच कवर हुई है, डबल लेयर मैटिंग है। फिटिंग देखिए कितनी ही बेहतरीन आई है। तो गाड़ी के इंटीरियर को प्रीमियम फील दे रही है मैटिंग। साथ में seat cover देख सकते हैं, बैक से भी कहीं कोई रिंकल आपको नहीं है। हेडरेस्ट की फिटिंग देखिए कितनी प्रॉपर है, देखिए कितनी प्रॉपर फिटिंग आई है seat cover की। उसके बाद पीछे भी आप देख सकते हैं सीट की फिटिंग। तो इसमें आर्मरेस्ट भी एकदम ओ ई एम स्टाइल में seat cover लगा है, कोई चेन नहीं है, वो भी अभी हम आपको दिखाते हैं। हेडरेस्ट की भी फिटिंग देख सकते हैं कितनी बेहतरीन आई है। साथ में आर्मरेस्ट देखिए इसका। उसके बाद अगर बैक प्रोफाइल की बात करें तो टेल लाइट हमने हमने चेंज की है बी एम डब्ल्यू स्टाइल में, वो भी अभी आपको जला के दिखाएंगे। फ़िलहाल बैक डोर में देखिए एम्बियंट कितनी ही प्यारी लग रही है। हर एंगल से आपको सीट की फिटिंग दिखा रहे हैं और ये एकदम ओ ई एम स्टाइल में आर्मरेस्ट दे सकते हैं, कोई भी चेन नहीं लगी है, प्रॉपर फिटिंग है एकदम।
बैक साइड से भी देखिए। उसके बाद रूफ पे भी हमने काम किया, वो भी अभी हम आपको दिखाएंगे, तो वीडियो पूरा देखिएगा। आगे की गेट में फ़िलहाल एम्बिएंट देखिए आप, सेट ऑफ 18 लगी है तो हैंडल पे भी ग्लास होल्डर, एटमॉस्फेयर और मैटिंग का नज़ारा एक बार देखिए 90 का कितना प्रॉपर आ रहा है। ड्राइवर साइड का seat cover हो गया, एक स्टीयरिंग पे रैप किया गया है। उसके बाद रूफ पे भी इसमें काम हुआ है, तो चलिए फटाफट रूफ दिखाते हैं आपको। तो देख सकते हैं आप, एकदम वो ये स्टाइल में रूफ डाला गया है, जो कि इसके गेट पे स्टिचिंग दी रहती है उसी से मैच हमने किया है। और रूफ भी देखिए कितना प्रॉपर और बेहतरीन इसका हो गया है। रूफ की फिटिंग भी बहुत प्यारी आई है, देख सकते हैं आप कितनी प्यारा रूफ की फिटिंग आई है। देखिए तो पूरा रूफ चेंज हुआ है। उसके बाद एम्बिएंट लाइट हम आपको दिखा ही चुके हैं। एक बार पूरा लुक दिखाने की कोशिश करते हैं इंटीरियर का, ड्रोन स्टाइल में। ये देखिए ऊपर से तो ये पूरी एम्बिएंट लाइट हो गई, इंटीरियर का नज़ारा हो गया, स्टीरियो डिस्प्ले हो गया, डबल लेयर डैम्पिंग हो गई, स्पीकर्स चेंज हुए हैं। साथ में बैक प्रोफाइल पे भी काम हुआ है, उस पर भी अभी हम जाएंगे और आपको बैक प्रोफाइल भी दिखाएंगे ज़रूर। इंटीरियर आप फ़िलहाल देख सकते हैं कि कितना प्रीमियम हो चुका है। उसके बाद एक गियर नॉब भी डाली है, एलिमिनेटेड गियर नॉब डाली है, जो कि टोयोटा लोगों के साथ देख सकते हैं आप, पूरा एलिमिनेटेड है। तो ये भी बड़ा प्रीमियम लुक बना देती है गाड़ी को, सेंसर पे है। और ये हमारे पास करीब करीब सभी गाड़ी के लिए अवेलेबल है। तो एक अंधेरे में आप लुक देख सकते हैं एम्बिएंट और गियर नॉब का कितना प्रॉपर आ रहा है। बैक प्रोफाइल की भी बात कर लेते हैं तो एक BMW style में टेल लैम्प लगी है और साथ में एक कनेक्टिंग लैम्प भी है फॉर्च्यूनर बैजिंग के साथ, वो भी एलिमिनेटेड है। मैट्रिक्स में आप देख सकते हैं। तो बैक प्रोफाइल भी कितनी ही प्रीमियम हो गई है। तो ये काम हमने किया था फॉर्च्यूनर में, उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। और आपके पास भी अगर कोई पुरानी गाड़ी है उसे रिस्टोर करना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि सारा काम यहाँ पे बेस्ट प्राइस और बेस्ट क्वालिटी के साथ होता है।
बाकी आप एक बार बैक लुक फिर से देख सकते हैं कि कितना ही प्यारा आ रहा है। और ये कस्टमर सेटिस्फेक्शन का एक रिएक्शन भी हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए कस्टमर सेटिस्फेक्शन, सेटिस्फाइड कस्टमर का एक रिएक्शन आप देख सकते हैं। और हमें एक बिग थम्स अप मिलने वाला है हमारे माननीय कस्टमर द्वारा। मिलते हैं जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, have a nice day.